चलिए देखते हैं क्वेश्चन, पूरा विजुअल है, ठीक है, चलो ठीक है, आपके बुक का क्वेश्चन है, इसमें एक न्यू पॉइंट सीखेंगे हम। जैसे अगर मैं बताऊं क्वेश्चन स्टार्टिंग से क्या क्या है आपका, तो देखो ये वाला क्वेश्चन तो हम डन कर चुके हैं, ठीक है ना, ये होमवर्क में करना है, क्लियर है। जिन बच्चों को समझ नहीं आता पूछ सकते हो। ये क्वेश्चन भी आपका होमवर्क रहेगा, सिंपल है और कुछ नहीं है इसके अंदर। बस यहाँ पे एक ये पॉइंट है, अगर आपको नहीं समझ में आएगा तो मैं बता दूंगा। ये इंश्योरेंस जो है इसके अंदर प्रीपेड वाला पोर्शन भी आ जाएगा। अगर आपने फाइनल अकाउंट किया हुआ है तो आपको समझ में आ जाएगा, वैसा ही ये कुछ, ये भी होमवर्क में है, सिंपल है, कोई इसमें कॉम्प्लिकेटेड नहीं है यहाँ पे। इसके बाद हमारा ये भी होमवर्क में है, इसमें भी ऐसा कोई ऐसा है नहीं काम जो कि आपको दिक्कत हो। एक ये क्वेश्चन है, इसके अंदर एक ये बाकायदा हाईलाइट किया हुआ है, तो इस वाले पॉइंट्स के लिए सिर्फ मैं इस क्वेश्चन को करा रहा हूँ। स्टार्टिंग में क्या कहता है पढ़ लेते हैं। कहता है कि गरिमा स्टोर है दिल्ली, ऑपरेट अ रिटेल ब्रांच। तो भैया दिल्ली है, एक रिटेल ब्रांच है एट चेन्नई, यानी सर जो दिल्ली है और एक चेन्नई है, चेन्नई इसका ब्रांच है जिसकी अकाउंटिंग करनी है हमें। The head office make all purchases and branch charge cost plus fifty percent. जो एचओ है ये कॉस्ट के ऊपर सर पचास परसेंट जोड़ के भेजता है, इसका मतलब जो सेल्स पे होगा दैट इज होगा वन बाई थ्री, ठीक है। कैसे होगा वन बाई थ्री? अगर कॉस्ट पे पचास परसेंट होता है तो आता है thirty three point three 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 percent, जो कि इक्वल टू होता है वन बाई थ्री। नहीं तो आप एक सौ तैंतीस परसेंट भी कर सकते हैं अगर आप चाहें तो किसी चीज का निकालने के लिए, ठीक है। आगे देखते हैं, branch charge cost plus all the cash receive by Chennai branch remitted to the Delhi हो जाता है। Branch expense are paid by the branch and imprest account which reimburse by. एक इंप्रेस पेटी कैश बुक होता है, इंप्रेस जहां पे भी शब्द आ जाए ना इंप्रेस, और यहाँ पे तो खैर पेटी एक्सपेंस नहीं दे रखा, अगर इंप्रेस्ड आ जाए तो इसका मतलब जितना हमारा ओपनिंग में पेटी कैश का बैलेंस होगा उतना ही क्या होगा हमारा क्लोजिंग में, ये हमें मान के चलना पड़ता है, ठीक है ना। तो इसके साथ साथ आगे क्या कहता है सर, आगे देखा जाए तो आगे कहता है हमारा कि the branch keep sales ledger सब बना रहे हैं एंड एसेंशियल सब्सिडरी बुक भी बनाए जा रहे हैं, but otherwise the all branch transaction recorded Delhi, ठीक है। Stock at the end selling price जो लास्ट में है हमारा, ये हमारा ओपनिंग स्टॉक और ये हमारा डेटर। तो एक हमें डेटर अकाउंट भी बना लेना चाहिए जो कि मैंने बना ही रखा है, तो मैं डेटर अकाउंट बनाऊंगा नहीं, मैं सिंपली क्या करता हूँ इसको मैंने कॉपी कर लिया आपके लिए, ठीक है। तो ये बन गया मेरा एक डेटर अकाउंट।
तो डेटर अकाउंट के अंदर हम यहाँ पे लिख लेते हैं to balance, balance BD debtor का, ठीक है। कितना अमाउंट दे रखा है हमारा डेटर का ओपनिंग बैलेंस, चार हजार, और स्टॉक का बैलेंस हम ब्रांच स्टॉक में डाल देंगे, that is to balance BD. Balance BD कितने हैं, छह हजार, ठीक है। आगे कहता है इकतीस बारह दो हजार बीस को। अब कई बार स्टूडेंट ना इस बात को लेके मतलब, अम, कई बार डेट भी ध्यान देना, डेट। अब हमारा काम चल रहा है एक जनवरी और इकतीस बारह, यानी साल हमारा फाइनेंशियल ईयर नहीं है, क्योंकि डेप्रिसिएशन लगाने में बड़ा काम आता है। कई बार मान लेते हैं कोई एसेट्स बीच में खरीद लिया और आपने मार्च तक लगा दिया, तो नहीं, आपको ये डेट ध्यान रखना है क्योंकि ये जनवरी से दिसंबर वाला फॉलो कर रहा है, ठीक है। क्या कहता है, गुड्स रिसीव सेलिंग प्राइस पे पंद्रह हजार, तो गुड्स सेंट हो गया हमारा, यहाँ पे आ जाएगा गुड्स सेंट पंद्रह हजार। इसके बाद क्या कहता है, कैश सेल्स, तो बाई साइड में आएगा कैश सेल्स, अमाउंट क्या है सिक्सटी नाइन हंड्रेड। इसके बाद क्या है हमारा, गुड्स रिटर्न है, ठीक है, नहीं गुड्स रिटर्न टू दिल्ली, यानी आपका जो नॉर्मल रिटर्न है कितने रुपए हैं, थ्री हंड्रेड, ठीक है। इसके बाद क्रेडिट सेल्स है, वो भी यहाँ आ जाएगा, कितने हैं सिक्सटी थ्री हंड्रेड, ठीक है। अब ये क्या कहता है हमारा एक line, authorise reduction allowances selling price, कहता है अलाउंसेस है जो कि हमने सेलिंग प्राइस से रिड्यूस कर दिया, ठीक है। अब दो चीजें हैं देखना, अब समझना इन चीजों को। जैसे मान लो हम अगर स्टॉक अकाउंट बनाते हैं, आप जैसे हम एक स्टॉक अकाउंट बना रहे हैं, ये हमने एक एग्जांपल ले रहा हूं मैं, एक मैं बना के चल रहा हूं स्टॉक अकाउंट। तो सर स्टॉक अकाउंट जो है प्लस इधर से होता है और माइनस इधर से होता है। अब माइनस होने का रीजन क्या है, कितने रीजन हो सकते हैं माइनस होने का। अगर आपने सेल्स कर दिया तो माइनस हो जाएगा, ठीक है। और अगर आपने सेल्स के साथ अगर आपका कोई गुड्स खराब हो गया, गुड्स डैमेज हो गया, यानी लॉस हो गया गुड्स का किसी भी रीजन से, तो भी इधर आ जाएगा, ठीक है। और अगर किसी रीजन से बढ़ता है, गुड्स सेंट आ गया हमारे पास, गुड्स रिसीव कर लिया, तो बढ़ जाएगा इधर, यही रहता है। लेकिन मैं अगर किसी व्यक्ति को मान लेते हैं कि मेरा एक जो हजार रुपए का मेरे पास सामान था, ठीक है, हम स्टॉक अकाउंट बना रहे हैं ना कि प्रॉफिट एंड लॉस। और मैंने किसी व्यक्ति को ये सामान सस्ते में बेच दिया और मैं यहाँ पे दिखा दूं कि भैया मैंने 800 का बेचा है उसको, यही 1000 वाला सामान। नॉर्मली 1000 वाला सामान अगर मैं 1500 रुपए का बेचता हूं तो हमारा फायदा नुकसान होता है। चूंकि ये भी सेलिंग प्राइस पे है तो ये वाला सामान तो सर 1000 का ही बेचना चाहिए था, फिर हम इसका लोडिंग निकाल के इधर कर देते हैं जिससे वो कंपनसेट हो जाता है। लेकिन आपने इसको ऑलरेडी 800 पे बेच दिया है, यानी 200 रुपए का नुक्स दे रखा है आपने। क्या दे रखा है? Discount दे रखा है। तो ऐसे सिचुएशन में तो आपको ऑलवेज यहां पे लॉस शो होगा, ठीक है ना। तो हमें क्या करना है कि आपके पास से जो भी गुड्स गया discount, उस discount के नाम से आपको 2000 रुपए यहां दिखाना ही, 200 रुपए यहां दिखाना पड़ेगा, क्योंकि यहां पे आप सेल्स रिटर्न माइनस करके दिखा सकते हो, लेकिन discount माइनस करके सेल्स कभी भी नहीं लोगे। ऐसा क्यों? ताकि फिर हमें एक्चुअल पता नहीं चलेगा कि हमारे पास क्लोजिंग स्टॉक क्यों है, क्योंकि हमने तो सब पे लोडिंग निकाल के रख दिया है। तो कभी भी आपका कोई भी सेल्स दे दे जिसमें से ऑलरेडी discount माइनस हो या अलाउंसेस के नाम से माइनस हो, तो उस अलाउंसेस या discount को आपको यहां भी दिखाना पड़ेगा और इसे आपको पी एंड एल में भी दिखाना पड़ेगा। एक ऐसे ही क्वेश्चन अलाउंसेस के नाम से आया था, ठीक है। अगर ऑलरेडी, अगर इसमें माइनस नहीं होता तो सिर्फ पी एंड एल में दिखाओ और कहीं नहीं जाएगा, हमें दिखाने की जरूरत नहीं है। अगर कोई सेल्स की कोई चीजें, अगर सेल्स रिटर्न माइनस है तो कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि रिटर्न इधर से माइनस हो गया तो इधर वापस आके तो प्लस भी तो हो गया, ठीक है। लेकिन discount का कॉन्सेप्ट क्या है, इधर से माइनस हुआ कहीं जाके प्लस ही नहीं हुआ वो, तो फिर वो एरर कर देता है। तो सेम इसी तरीके से देखा जाए तो यहाँ पे अलाउंसेस है, तो अलाउंसेस कहता है ऑलरेडी जो है हमने authorise reduction selling price of goods already reduction कर रखा है, तो भैया इसको हमें क्या करना पड़ेगा, दिखाना पड़ेगा यहाँ, that is, और इसको हम पी एंड एल में भेज देंगे प्रॉफिट एंड लॉस, और जो हमने रिडक्शन किया हुआ है आप रिडक्शन डाल दो 150, और सेम एंट्री मैं इधर पी एंड एल बना रहा हूं मैं, और यही एंट्री मैं यहां डाल देता हूं टू, टू किसके नाम से, आपका ब्रांच स्टॉक के नाम से, ब्रांच स्टॉक अकाउंट, ठीक है। और 150 ब्रैकेट में लिखना चाहते हो तो ये लिख सकते हो अलाउंसेस, ब्रैकेट में लिखना चाहते हो तो लिख सकते हो ताकि पता चल जाए एग्जामिनर को, ठीक है। इसका ये कहानी, बस दो ही एंट्री होनी है इसकी, ठीक है। आगे कहता है कैश रिसीव फ्रॉम डेटर, वो यहां आ जाएगा, by cash receive, cash receive कितने रुपए का कैश रिसीव है? अड़तालीस सौ, तो फोर्टी एट हंड्रेड यहाँ आ गया। आगे क्या कहता है इसको, debtor written off as irrecoverable, debtor को हमने राइट ऑफ कर दिया जो कि नहीं मिलेगा, मतलब बैड डेट सही है। तो भाई साहब बैड डेट्स दो जगह जाएगा, एक तो यहां भी जाएगा बैड डेट्स, कितने रुपए हैं? दो सौ, और दूसरा पी एंड एल में भी जाएगा बैड डेट्स, कितने रुपए? दो सौ रुपए। अब आगे कहता है कैश discount है, तो भैया दो जगह जाएगा, एक यहां भी जाएगा discount, कितने? एक सौ पचास, और एक यहां भी जाएगा discount एक सौ पचास, ठीक है। यहां तक हमने कर लिया। इसके बाद क्या कहता है, a consignment of goods dispatch to the branch, मतलब कहने का मतलब है दिल्ली ने एक गुड्स भेज रहा है किसको, इसके चेन्नई को डिस्पैच किया अट्ठाईस दिसंबर बीस में, जो कि भाई इकतीस दिसंबर तक पहुंच जाना चाहिए, क्योंकि इकतीस दिसंबर तक ही अकाउंटिंग है हमारी। लेकिन वो सामान अभी पांच जनवरी यानी नेक्स्ट ईयर भी लग चुका है, लेकिन अभी तक रिसीव नहीं हुआ एक सौ अस्सी। और ये सामान जो स्टॉक आपको क्लोजिंग बताया जा रहा है इसके अंदर जुड़ा हुआ भी नहीं है। तो इसका मतलब सर ये रास्ते में है लेकिन भेजा गया इसी साल के अंदर, अगले साल में काउंट नहीं करेंगे। तो हम जो क्लोजिंग स्टॉक दिखाएंगे वो बाय साइड में दिखाएंगे। एक तो नॉर्मल क्लोजिंग स्टॉक हो जाएगा जो कि हमारे पास है, मैं नॉर्मल लिख देता हूं, दैट इज क्वेश्चन खुद कह रहा है सेवन टू, और एक गुड्स इन ट्रांजिट कितने रुपए? एक सौ अस्सी, ठीक है। सर कहता है कंसाइन गुड्स डिस्पैच अट्ठाईस दिसंबर को, पहले यहां तक देखिए कोई दिक्कत समझ में आए। अब मुद्दे की बात है सर, क्या गुड्स सेंड जो किया गया, क्योंकि आप इधर दिखा देंगे तो इधर दिखाओगे तभी तो वो चीजें बराबर होगी। तो जो गुड्स सेंड किया गया क्या ये एक सौ अस्सी इसमें जुड़ा हुआ था कि नहीं था, ये देखना पड़ेगा। अगर एक सौ अस्सी में ये जुड़ा हुआ नहीं है तो बैलेंस करने के लिए आपको इधर भी दिखाना पड़ेगा गुड्स इन ट्रांजिट। अगर इसमें जुड़ा हुआ है तो नहीं दिखाएंगे, ठीक है। तो इसके बाद हम एक, एक एंट्री यहां भी कर देते हैं। फिर किस नाम से करेंगे हम, गुड्स, क्योंकि आया है ना हमारे पास गुड्स इन ट्रांजिट एक सौ अस्सी। पहले ये बात को समझिए आप, ठीक है। आगे कहता है the expense relating to the branch for the year ended जो था हमारा अठारह सौ रुपए। अब क्या एक्सपेंस है भगवान जाने, हमें तो बस ये लिखना है टू एक्सपेंस।
और ये अठारह सौ पुट कर देना। समझ में आया? अब देखिए कोई सा पॉइंट रहता नहीं है। You are required to prepare branch stock account बना लिया, ब्रांच डेटर बना लिया, ब्रांच एडजस्टमेंट बना लिया, ब्रांच पी एंड एल बना लिया। Under stock debtor system any unaccounted for the regard normal wastage. अगर कोई भी हमारा ऐसा चीज मिलता है यहाँ पे, कहता है कि एनी स्टॉक अनअकाउंटेड जो कि नहीं मिले, पता ना चल पाए, उसको आपको क्या मानना है, नॉर्मल वेस्टेज। ठीक है, तो यहाँ पे कुछ ना कुछ निकलेगा आपका स्टॉक में, इसका मतलब या तो बराबर आ जाएगा या तो कुछ ना कुछ निकल जाएगा। चलो तो सबसे पहले हम लोडिंग वगैरह तो कर लेंगे, पहले स्टॉक अकाउंट का टोटल कर लो। कितना आ रहा है इसका, इक्कीस, और इधर इक्कीस एक सौ अस्सी। अगर डिफरेंस आएगा तो शॉर्टेज और नॉर्मल लॉस कर देंगे, या फिर मैच हो जाएगा ये। इक्कीस एक सौ बीस आ रहा है, सही से टोटल करना है एक बार, देखो क्या आ रहा है डिफरेंस, दिखाना बुक देखो, नॉर्मल निकलेगा इसमें, क्या निकल रहा है, माइनस साठ रुपए का आ रहा है, जिसको हम कोट कर देते हैं बाय, ठीक है, साठ रुपए। अब हम लोडिंग की बात करते हैं, stock reserve to stock reserve, stock reserve, stock reserve किस पे सर, ये आएगा हमारा टू वाला आएगा, किस किस पे आएगा, क्लोजिंग का, और किसका आएगा टू रिटर्न, और टू में क्या आ जाएगा नॉर्मल, और तो कुछ है नहीं, तो वन बाई थ्री निकालना है, तो वन बाई थ्री बहत्तर नब्बे प्लस एक सौ अस्सी डिवाइडेड बाई थ्री, ये आ गया चौबीस सौ नब्बे।
रिटर्न की बात करें तो 300 डिवाइडेड 100 आ गया ये। नॉर्मल की बात करें तो पूरा ही आएगा। अब by stock reserve, opening stock, by stock reserve, goods sent 180 ले लिया आपने, बाय स्टॉक रिजर्व, ट्रांजिट 60, और कोई रह गया बस, ठीक है। सेल्स रिटर्न वगैरह नहीं था, नहीं तो मैं यहाँ दिखा देता यहाँ पे, ठीक है। तो ये आ गया हमारा 7060, यहाँ पे आ जाएगा ग्रॉस प्रॉफिट, या फिर सरप्लस लिख देते हैं, ग्रॉस प्रॉफिट लिख देते हैं। कितने? 2640। ये बाय साइड में आ जाएगा, बाय ग्रॉस प्रॉफिट 2600, क्या कह रहे हो, 40 नहीं आ रहा क्या? तो आपने टोटल वोटल गलत करके बता दिया मेरे को। नहीं माइनस, हाँ गलत ही बताया भाई, ये चार चौवालीस सौ दस आ रहा है, ये कैसे करके गलत बताया फिर? 4410, ये 4410 आएगा। और टू नेट प्रॉफिट माइनस एक सौ पचास, इक्कीस सौ दस, इसे चेक कर लीजिए आप, ठीक है। तो इसमें मेन पॉइंट इस सवाल को, क्योंकि हर एक सवाल में देखो ब्रांच हो होता है ना, अब फाइनल अकाउंट में तो ये है कि भाई हर बार एडजस्टमेंट, इसमें जितना कराना था करा दिया, बस एक आध पॉइंट लैंग्वेज का है, ठीक है ना।